झारखंड में विधानसभा चुनाव की घोषणा होते ही सभी पार्टियों ने अपनी तैयारी शुरू कर दी है। कई पार्टियों ने अपने प्रत्याशियों के नाम की घोषणा कर दी है तो कई इसमें लगे हुए हैं, कईयों के नाम अभी आने बाकी हैं। बोकारो विधानसभा की बात करें तो बोकारो विधानसभा से bjp ने एक बार फिर बिरंची नारायण को टिकट दिया है। बिरंची नारायण लगातार तीसरी बार विधानसभा का चुनाव लड़ेंगे। बोकारो विधानसभा धनबाद लोकसभा के अंतर्गत आता है। धनबाद लोकसभा से अभी वर्तमान में ढुल्लू महतो सांसद हैं, वो भी भाजपा के टिकट पर। बोकारो में शहरी मतदाता सबसे अधिक हैं, लगभग सत्तर प्रतिशत शहरी मतदाता हैं। ये माना जाता है कि शहरी मतदाता एक मुश्त जो है वो भाजपा को वोट करती है। हालांकि शहरी मतदान का प्रतिशत ग्रामीण मतदान के मुकाबले बहुत कम होता है। चूँकि भाजपा ने बोकारो से बिरंची नारायण को टिकट दिया है, लेकिन अंदर खाने ये चर्चा ज़ोरों पर है, आ, उनके टिकट को लेकर के कई नाखुश भी हैं। भाजपा के बोकारो भाजपा के वरिष्ठ नेता रोहित लाल सिंह, जिनकी एक फेसबुक पोस्ट है, इस पोस्ट से समझा जा सकता है कि क्या नाखुशी है, क्या नाराज़गी है। बिरंची नारायण के मुकाबले में जयराम महतो की पार्टी जेएलकेएम ने बोकारो से सरोज कुमारी को मैदान में उतारा है। जेएलकेएम जयराम महतो की एक नई पार्टी है, नई नवेली पार्टी है और इसने बोकारो विधानसभा से सरोज कुमारी को उम्मीदवार बनाया है। वहीं congress की बात करें तो congress ने बोकारो विधानसभा के लिए अभी तक अपने पत्ते नहीं खोले हैं। हालांकि कई नाम चर्चा में हैं, श्वेता सिंह, राजेश ठाकुर और मंजूर अंसारी, ये प्रमुख नाम हैं, इनकी चर्चा है। राजनीति से इतर हम बोकारो की बात करें तो आज भी कई गांव सुविधाओं के अभाव में हैं। कई गांवों में आज भी सड़क तक नहीं है, कई गांवों में घर तक नहीं है। घर की जो योजनाएं होती हैं, पीएम आवास या अबुआ आवास, ये सारी सुविधाएं उन्हें आज तक नहीं मिली हैं। कई गांव तो टापू बन चुके हैं। आज भी सिर्फ गांव में सड़क है और आसपास जो संपर्क हो, सड़क होती है वो नदारद है। बरसात के समय दूसरे गांव से संपर्क कर पाना बहुत मुश्किल हो जाता है उन लोगों के लिए। उस गांव के बच्चों को स्कूल जाने के लिए नदी जोरिया में उतरकर उन्हें पार करके स्कूल को जाना पड़ता है पढ़ाई के लिए। विडंबना है, आज़ादी के इतने वर्षों बाद भी ये जो समस्याएं हैं आज भी जस की तस हैं। बोकारो में विस्थापन की एक बहुत गंभीर समस्या रही है। विस्थापितों की अलग समस्याएं हैं। पहले जहां बीएसएल प्लांट विस्थापित विस्थापितों के लिए कुछ आरक्षण रखता था, लेकिन वो भी अब ख़त्म हो चुका है। यहाँ के विधायक सांसद इस मामले में बिल्कुल मौन हैं।
जो भी हो, देखना दिलचस्प होगा कि इस बार बोकारो से विधानसभा कौन जाता है और कौन इन समस्याओं को लेकर मुखर होता है। तब तक के लिए जोहार।